विद्यार्थी मित्रो जय स्वामिनाल दोराना आठ विशय हिंदी मां गया लेक्चर मां आपने पाट साथ हार की जीत ए थोडुक जोयो हतो हवे एना उपर आपने थोडुक ध्यानापी दईये तो बाबा भार्ती गाउ के बाहर मंदिर में साधु का जीवन जी रहे थे उसके पास एक गोडा था जो उन्हें प्राणों से भी प्यारा था गोडा सुन्दर, सुडल और आकरशब था बाबा भार्ती उसे सुल्तान कहते थे उसका सारा काम बाबा भारती अपने हाथों से करते थे वहाँ पे एक डाकू था जिसका नाम था खड़क सीं तो डाकू खड़क सीं उस इलाके का सू प्रसिद्ध डाकू था उसके कानों तक सुल्तान की प्रसंसा पहुँच चुकी थी वह एक दिन गोड़ा देखने आता है आश्रम में और बाबा उसे गर्व से गोड़ा भी दिखाते थे दिखाया डाकू ने गोड़ा भी देखा और उसकी चाल भी देखी फिर वह बोलता है कि बाबा ये गोड़ा मैं आपके पास न रहने दूंगा तब से बाबा भार्ती की नींद भी उड़ गई थी तो यहां तक हमने देखा था अब आगे का अभी देखेंगे संध्या का समय था सांजनो समय होतों बाबा भार्ती सुल्तान की पीट पर सवार होकर गुमने जा रहे थे बाबा भार्ती सुल्तान नी पीट उपर बैसी अने एना उपर सवार थाई अने फरवा जही रहा था इस समय उनकी आखों में चमक थी मुख पर प्रसन नता आ समय एमना आखों मां चमक हती अने मोड़ा पर खुशी हती कभी गोड़े के सरीर को देखते कभी उसके रंग को और वह मन में फुले न समाते थे क्यारेक एक गोड़ाना सरीर ने जोता हता क्यारेक एक गोड़ाना रंग ने जोता हता अने फोताना मनमा ने मनमा फुले न समाता हता सहसा एक और से आवाज आई अच्चानक सहसा एटले अच्चानक अच्चानक एक बाजुती आवाज आवें ओ बाबा इस कंगले की सुनते जाना ए कहे छे के हे बाबा आ कंगले कंगले एकले कंगाड तो आ कंगाड गरीबनू सांभरता जजो आवाज में करुणा थी एना आवाज मां करुणा हती बाबा ने गोडे को रोक लिया, बाबा ए गोडा ने रोकी लिदो, देखा एक अपाईज व्रुक्ष की चाया में पड़ा कराह रहा है, एमने जोयू तो एक अपंग ए जाडनी चाया मां नीचे बैठो हतो, अने त्या बैठा बैठा पड़ो पड़ो त्या कराहे टलेना तुम्हे क्या कस्ठ है, बाबा है कहिँ, के केम तने सू कस्ट छे, सू दुख छे, अपाहीज ने हाद जोड कर कहा, बाबा में दुखियारा हू, अपाहीजे हाद जोडीने कहिँ, बाबा हूं दुखियारो छू, मुझे पर दया करो, मारा उपर दया करो, रामा वाला यहा से तीन मिल है रामावाला अहिया थी त्रोण किलो मिटर छे मुझे वही जाना है मने त्या जव छे गोडे पर चड़ालो परमात्मा भला करेगा गोडा उपर वेसाडी दो परमात्मा भलू कर से वहा तुम्हारा कौन है बाबा आने पूछे छे खड़क सीने एटले के जे कारू कोन छे दुर्गादत वैदि का नाम सुना होगा उनका स्वतेला भाई हुँ दुर्गादत वैदिनू नाम तो तमे सामड़ी हसे एनो हुँ स्वतेलो भाई छुँ बाबा भारती ने गोडे से उतर कर अपाहीज को गोडे पर बेठा लिया और स्वयम उसकी लगाम प पर बैसारी दीतो अने पोते एनी जे घोडानी लगाम हती ए पकड़ी अने दीरे-दीरे चालवा लागया सहसा उन्हें एक जटका सा लगा और लगाम हाथ से चुट गई अचानक एमने एक जटको लागयो अने लगाम हाथ थी चुटे गई उनके आस्चरिय का ठीकाना न एमना आश्चर्यानों पार न रहो, जब उन्होंने देखा कि अपाहीज गोडे की पीट पर तनकर बैठा हैं और गोडे को दोडाए लिए जा रहा हैं, जारे एमने जोयू कि अपाहीज गोडा उपर बैठो छे अने गोडाने दोडावी ने लई जई रहो छे, उनके मुकसे भय, विस्मय और निराशा से मिली हुई चीख निकल गई, एमना मधा मा थी भय, निराशा अने आश्चर्या थी बरेली एक चीख एक चीज निकली गई, वह अपाहीज डाकू खड़क सीं था, ते अपाहीज बिजू कोई ने पौन हतो डाकू खड़क सीं हतों, बाबा भा भारती कुछ देर तक तो चूप रहे, बाबा भारती थोड़ी वार सुधी तो चूप रहा, इसके पस्चात कुछ निश्चय कर, पूरे बल से चिल्ला कर बोले, एना पच्छी एक कैक मनमा निर्णय करी अने बढ़ थी बोल्या, जरा ठर जाओ, थोड़ी कवार उभा रही हाथ फेरते हुए कहा, बाबा जी यह गोडा अब न दूंगा, एनी गर्दन पर हाथ फेरवता फेरवता, एने कहुँ के बाबा जी हवे आ गोडो हुँ तमने नहीं आपो, मगर एक बात सुनते जाओ, पण तु एक बात मारी सामभड तो जा, खड़क सी ठर गया, खड़क सी उबोरे गयो, बाबा भारती ने निकट जाकर उसकी और ऐसी आखों से देखा, जैसे बकरा कसाई की और देखता है, बाबा भारती यह एनी नजीक जई, अने एनी सामें एवीरीते जोई, के जाएके कोई बकरो कसाई ने जोई रह हुए, फिर कहा, यह गोडा तुम्हारा हो चुका, फरी कहिँ, क्या गोडो हवे, तारो थई चुक्यों, मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए कहूंगा, हूं तने एने पाचो आपवा माटे नहीं कहूं, परन्तु खड़क सी, केवल एक प्रार्थना करता हूं, परन खड़क सी, खाली हूं तने एक प्रार्थना करूंचु, उस अस वीकार न करना, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा, नहीं तो मारू दिल टूटी जसे, बाबा जी आगना कीजे, मैं आपका दास हूं के वले हो गोडा ना दूंगा, बाबा जी, तम्ये आगना करो, हूं तमारो दास चु सेवक्थू, पर हूं तमने फक्ता गोडो न अब घोडे का नाम नलो, हवे तु घोडानू नाम ना लईस, मैं तुमसे इसके विशे में कुछ न कहूंगा, मुँ तने एना विशे में आवे कसूज नाई कहू, मेरी प्रार्थना केवल यह है कि इस गटना को किसी के सामने प्रकट न करना, मुँ तने खाली एटलीज प्र गटना बनी छे, एने तु कोईनी सामे प्रकट एले के कोईने कहतो नई, खड़क सी का मुँ आश्चरे से खुला रह गया, खड़क सीननू मडू आश्चरे थी खुल्लू रह गयू, उसका विचार था कि उसे गोडे को लेकर यहां से भागना पड़ेगा, परन्तु बाब भारती ने स्वयम मुझसे कहा, इस गटना को किसी के सामने प्रकट न करना, एनो इचारे ओ हतो के आ घुडाने लेने एने अहिया थी बागू पर से, पन बाबा भारती ये पोते एने ओ कहिऊ कि आ गटना ने तु कोईनी सामे प्रकट न करतो, इससे क्या प्रयोजन थाई सके छे, खड़कसी ने बहुत सोचा, बहुत सीर मारा, परन्तु कुछ समझ न सका, खड़कसी है बहुँ विचारी ने एने कई समझ मा न आवियो, हार कर उसने अपनी आखे बाबा भारती के चेहरे पर गड़ा दी, और पुछा, बाबा जी इसमें आपको क्या डर है हारी ने अटलू बदू विचारी ने एने पोते बाबा भारती सामें जोवे चे, अने पुछे चे के बाबा जी आना थी तमने सूर डर चे, सुनकर बाबा भारती ने उत्तर दिया, सामडी ने बाबा भारती जवाब आपयो, लोगों को अगर इस घटना का पता लग गया, तो वे किसी गरिब का विश्वास न करेंगे लोगों ने जो आ वातनी आ घटना नुई खबर पड़ी जसे तो कोई गरिबु पर विश्वास नहीं करे यह कहते कहते उन्होंने सुल्तान की ओर से इस तरह मुँ मोड लिया जैसे उनका कोई सब्बंधी न रहा हो एउ कहीने सुल्तान नी सामे थी एमने एवी रिते मुँ फेरवी लिदू के जाने के एनो कोई सुल्तान साथे सब्बंधज न होए बाबा भारती चले गए बाबा भारती त्याथी चाला जाए चे परन्त उनके सब्द खड़कसी के कानों में उसी प्रकार गुंजे रहे थे परन बाबा भारत खड़कसी ना सब्द एमना कानों मा एवी रिते गुंजी रहा था सोचता था कैसे उनके वीचार है पवित्र भाव है विचारतो हतो केवा उंचा विचार छे केवा पवित्र भाव छे उन्हे इस गोडे से प्रेम था एमने आ गोडा थी प्रेम हतो इसे देखकर उनका मूख फुल की नाई खिल जाता था आने जोई औने एमनु मडू फुल नी जेम खिली जतु हतु कहते थे कहता आता इसके विना मैं न रह सकूँगा आना विना हुँ नही रह सकूँ इसकी रखवाली में वे कई राज सोय नहीं आनी रखवाली करवा मां तो एक एटलिये रातों उंग्यान होता बजन बगती न कर रखवाली करते रहे जारे सुल्ता नेवु खड़कसी येवु कईने घह अतो क्या गोड़ों तमारी पासे नही रेवादो त्यारे भगवान नी भक्तीन बधू साइड मा मुकी अने ए रखवाली आ गोडाने आस्त बलनीज करी रहा हता परन्तु आज उनके मुक पर दुख की रेखा तक दिखाई न पड़ती थी पड़ आजे एमना मड़ा पर दुखनी रेखा पन नती देखाई देती उन्हें केवल यह ख्याल था कि कही लोग गरीबों पर विश्वास करना न छोड़ दे एमने फक्त एकज विचार हतो के बद रात्री के अंधकार में खड़कसी बाबा भारती के मंदीर में पहुंचा रात्री ना अंधकार मां खड़कसी बाबा भारती ना मंदीर मां पहुंचे ओ चारो और सन्नाट था चारे बाजू एकलता हती सन्नाटो हतो आकास में तारे टीमटी मां रहे थे आकास मां तारा च थोड़ी दूर पर घाव के कुत्ते भोग रहे थे। थोड़ी दूर गामना कुत्रा भसी रहे आता। मंदिर के अंदर कोई सब्द सुनाई न देता था। मंदिर नी अंदर कोई सब्द साम्भणवा न तो मड़तो। खड़क सी सुल्तान की बाग पकड़े हुए था। ने खड़क सी सुल्तान नी लगाम पकड़ी रने आवतो होतो। वह दीरे-दीरे अस्तबल के फाटक पर पहुँचा। ते दीरे-दीरे अस्तबलना फाटक सुधी पहुँचे। फाटक खुल्ला पड़ा था। फाटक पहरा देते थे, परन्तु आज उन्हें किसी चोरी, किसी डाके का भई न था, कोई कवखत तो एवो हतो के बाबा भारती पोते लाकडी लई अने अस्वलनी रखवाली करता था, पड़ा जे कोई चोरी के एनों अवे भई हतो नई, खड़क सीन के आगे बढ़कर सुल्तान को उसके स्थान पर बांध दिया, और बार निकल कर सावधानी से फाटक बंद कर दिया, खड़क सीने आगडवधी अने सुल्तान ने एनी जग्याई बांधी दितो, अने बार निकली ने सावधानी थी फाटक बंद करी दितो, इस समय उसकी आखो में नेकी के आशू थे आवखते एना आखो मा प्रामानिक्ताना आशू हता रात्री का तीसरा पहर बीच चुका था रात्री नो त्रीजो प्रहर बीच चुक्या हतो चौथा पहर आरंभ होते ही बाबा भारती ने अपनी कुट्या से बाण निकल कर निकल ठंडे जलसे वस्नान किया चौथो प्रहर एटले चार वाग्या पची तो ए सरू थाए एले बाबा भारती पोताना जूपडा मा थी बार निकली औने ठंडा पानी थी नाई ली दू परण्तु फाटक पर बहुंच कर उनको अपनी भूल प्रतित होई परण्फाटक सुधी पहुचया त्यारे एमने एमनी भूल समझाई साथी गोर नीराशाने पावको मनमन भरका बना दिया साथेज एटली बदी गोर नीराशाये एमना पगने मनमन भरना बना विदी दा वेक वही रुक गए ते ते आज रोकाई गया गोडे ने अपने स्वामी के पाव की चाप को पहचान लिया और जूर से हिन हिनाया गोडा ए पोता ना स्वामी ना पगनो अवाज पाव की चाप यानी पगनो अवाज तो ए पगना अवाज ने ओडखी लिदो अने ये जूर थी हण हणायो अब भाबा भारती आश्चर्य और प्रसन्नता से दोरते हुए अंदर गुसे और अपने प्यारे घोडे के घले से लिपट कर इस प्रकार रोने लगे मानों कोई पिता बहुत दिन के बिज़़े हुए पुत्र से मिल रहा हूँ हवे बाबा भारती आश्चर्य थी और प्रसन्नता थी दोरता अंदर गया और पुता ना प्यारा घोडा ने गड़ा थी लगावी ने एवीरी ते रड़्या के जाने के पिता एना वर्शो पथी एना खोईला पुत्रा ने मड़ी रहा हुए बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते बार बार उसके मूँ पर थपक या देते गड़े गड़े एनी पीठ उपर हाथ फेर आवता अने गड़े गड़े एना मूँ पर थपक या इतले के चुम्बन करता फिर वे संतोस से बोले अब कोई गरीबों की सहायता से मूँ नहीं म आपरेटे जईस्वामिना